भाजपा छोड़ने के बाद नवजोद सिंग सिद्धू कॉंग्रिस में अपनी नई पारी खेल रहे हैं जिसमें उनको अलग-अलग पड़ाव से निकलना पड़ रहा है वही आज नवजोद सिंग सिद्धू अमरिद सर के कमपनी अभाग पहुँचे जहाँ पर उन्होंने लोगों के साथ कुछ समय बिताया वही सिद्धू से मिलने के लिए सैंकडों की किंती में लोग वहाँ पर उपस्थी थे वही कल भारत के वित मंतरी अरुण जेतली की ओर से कहा गया था सिद्धू की बजाए लोग राजेश हनी को जल्दी अमरिद सर मिल सकते हैं क्योंकि वह 365 दिन अमरिद सर में ही रहते हैं इसके उपर जवाब देते हुए नवजोद सिंग सिद्धू ने कहा यरुण जेतली उनके सियासी गुरू है और उनके लिए वे कुछ भी नहीं कहना चाहते लेकिन वो मेरे घर आकर मेरा काम पकड़ कर कुछ भी कह सकते हैं वही सिद्धू की ओर से एक बार फिर से अकाली दल पर बोलते हुए कहा कि उन्होंने पहले ही कहा था कि वो काली दल के साथ मिलकर चुनाव नहीं लड़ेंगे इसलिए उन्होंने साथ मिलकर चुनाव लड़ा और वही हनी पर बोलते हुए उन्होंने कहा कि अम्रिच सर और पंजाब की जंता ने उन्हें अम्रिच सर में तीन बार मेंबर पारलियमेंट और एक बार उनकी धर्म पत्नी को विधायक बना कर ये साफ कर दिया है कि लोग सिध्धू के भी साथ है मैं इथे पाटियां खात रहे हैं मैं कांग्रस क्यों जोईन की थी मित्रा इस सारी दुनिया नूँ पता है मैं कांग्रस करके जोईन की थी क्योंके मैं ना बादला ना खड़ना निसी चौँदा मैं पंजाब नू लुटन ते लोकानू कुटन वाले ना खड़ना निसी चौ अमित सर से नरींद सेची की रिपोर्ट